Hello my dear students, myself Sonia Verma and this is your lovely YouTube channel Sonia Mam Chemistry. So बच्चों, हम पढ़ रहे थे हमारे Chemical Kinetics और अभी तक हम Chemical Kinetics में इतना सीख चुके हैं कि आपको रेट लॉ लिखना आता है, ठीक, आपको रेट लॉ एक्सप्रेशन किस तरीके से यूटिलाइज करना है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे निकालना है, ये आपको बेसिक बातें पता है, ठीक है। अब हम आज के क्लास से शुरू करने वाले हैं हमारा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ठीक, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में हमें बेसिकली कौन कौन से ऑर्डर पढ़ने हैं? जीरो ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर तो आपको डिटेल में पढ़ना है, उसके बाद सेकेंड ऑर्डर और जो भी आपके आगे के ऑर्डर हैं nth order, ठीक, उसमें आपके कभी कभी क्वेश्चंस आते हैं तो उनको भी हम देख लेंगे, ठीक। बट जो हमें डिटेल में पढ़ना है और जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है आपका zero order reaction and first order reaction. और एग्जाम में क्वेश्चंस यहाँ से आता ही आता है, ठीक। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हो ही नहीं सकता कि यहाँ से आपके क्वेश्चंस ना आए, ठीक है। तो आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम अपना कोशिश करेंगे कि कंप्लीट जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स जो होती है उसको सीख सकें। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स के साथ। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि what is zero order kinetics, ठीक है। देखिए, जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स या फिर जीरो ऑर्डर रिएक्शन आपकी क्या होगी, ठीक। मैंने एक सिंपल से रिएक्शन ली है कि आपके पास कोई ए रिएक्टेंट है और वो आपको प्रोडक्ट दे रहा है पी, ठीक है। ए रिएक्टेंट से आपको प्रोडक्ट मिल रहा है पी। अगर हम इसका रेट ऑफ रिएक्शन लिखने की कोशिश करें, ये आपको पिछली क्लास में बताया था मैंने, ठीक। रेट ऑफ रिएक्शन आप कैसे लिखते हो? रेट ऑफ रिएक्शन हम डिनोट करते हैं स्मॉल are से, ठीक है। It is equal to rate constant और जो हमारा रिएक्टेंट है उसकी कंसंट्रेशन आप लिखते हैं। अब इसकी पावर में जो भी टर्म होगा वो है आपका order of reaction with respect to that reactant, ठीक। लेकिन जब हम यहाँ पर जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स या जीरो ऑर्डर रिएक्शन कहते हैं, इसका मतलब कि आपका जो रिएक्टेंट होगा ना उसका ऑर्डर जीरो है, इसलिए हमने लिखा है कि ए की पावर जीरो। तो हमने यहाँ पर देखा कि जो हमारा order of reaction with respect to A है या फिर विद रिस्पेक्ट टू हमारा रिएक्टेंट है, ठीक, वो क्या है? जीरो है। इसी को हम कहते हैं क्या? Zero order reaction. तो इससे हमें साफ समझ में आया, देखो भाई किसी की पावर भी जीरो होता है इसका मतलब वो इक्वल टू 1 है, है ना। तो अगर ये ए की पावर जीरो है तो मतलब that is equal to 1, इसका मतलब हमें इस रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, ठीक है। तो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर हो जाएगा? रेट ऑफ रिएक्शन बराबर हो जाएगा रेट कांस्टेंट के। मतलब जीरो ऑर्डर रिएक्शन में आपको एक खास बात पता लगी कि जो आपका रेट ऑफ रिएक्शन है उसको आपके रिएक्टेंट से कोई लेना देना ही नहीं है, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन से उसको कोई लेना देना है ही नहीं, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं क्या कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन में, ठीक, in zero order reaction जो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन होता है, ठीक है, वो इंडिपेंडेंट होता है, is independent of concentration of reactant. तो रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा Zero Order Reaction में कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के इंडिपेंडेंट है, कोई लेना देना है ही नहीं, ठीक है, उसे कोई मतलब नहीं है। तो हमें ये हमारा एक इक्वेशन मिला है कि rate of reaction is equal to simple आपका रेट कांस्टेंट, रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ओके, अब अगर मैं आपसे ये पूछूं कि अगर हमें एक ग्राफ बनाना है, ठीक, एक्स एक्सिस में हमने लिया है ए की कंसंट्रेशन, मतलब रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, और वाई एक्सिस पर रेट है, बताइए आपको क्या लगता है यहाँ पर कैसा ग्राफ मिलेगा? तो बहुत ईजी है, देखो ये जो ग्राफ वाले क्वेश्चंस पक्का आते हैं आपके एग्जाम में और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ग्राफ वाले क्वेश्चन से आपके पास एक ही तरीका है सॉल्व करने का, अगर आपको कंसेप्ट आता है ना तो आप कैसा भी ग्राफ है आप इजीली बता सकते हो कि भाई इसका ऐसा ग्राफ बनेगा। रटोगे कि भाई इसका ग्राफ हमारा स्ट्रेट लाइन था, इसका ये था, इसका वो था, तो एग्जाम में कंफ्यूज होगे, क्योंकि अभी तो हम Zero Order Reaction पढ़ रहे हैं, अभी आगे आने वाली क्लास में हम फर्स्ट ऑर्डर पढ़ेंगे, फिर सेकेंड ऑर्डर पढ़ेंगे, तो कितने ग्राफ आप याद करेंगे, है ना। और खाली काइनेटिक्स में थोड़ी, बाकी और सारे चैप्टर में भी ग्राफ्स होते हैं, कितने रटोगे भाई, भूल जाओगे। इसलिए कंसेप्ट को ध्यान रखिए, कंसेप्ट के बेसिस पे आप कैसा भी क्वेश्चन होगा ना आप खुद से कर सकते हो, ठीक है। तो बताओ, आप खुद सोच के बताओ, हम Zero Order Reaction की बात कर रहे हैं, ठीक, यहाँ पर सारी कहानी मैं जीरो ऑर्डर की ही कहूंगी, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर से अभी हमें कोई लेना देना नहीं, आज की class completely zero order kinetics की है, ठीक है। ओके, तो अगर मुझे यहाँ पर देखना है कि भाई एक ही कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो रेट पे क्या फर्क पड़ेगा। अभी मैंने साफ साफ कहा कि रेट ऑफ रिएक्शन इंडिपेंडेंट होता है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के, मतलब रेट का इस पे कोई फर्क पड़ने ही नहीं वाला, ठीक। कंसंट्रेशन अगर बढ़ रही है, घट रही है, कुछ भी हो रहा है, हमारे रेट में कोई भी फर्क नहीं आएगा। रेट जो था हमारा, है ना, वाई एक्सिस पे रेट है, रेट जो था वो हमारा स्ट्रेट रहा, रेट नहीं बढ़ रहा है, ठीक, रेट ऊपर नहीं जा रहा है, रेट नहीं बढ़ रहा है ना ही घट रहा है, रेट कांस्टेंट है। आप कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हो, ठीक है, या घटा रहे हो, तो आपका कंसंट्रेशन जो है वो चेंज हो रहा है, बट रेट पर कोई भी फर्क नहीं है। अगर यही हम यहाँ पर कंसंट्रेशन की जगह टाइम लिखते हैं, बताओ तो क्या टाइम से कोई फर्क पड़ेगा? टाइम से भी कोई लेना देना नहीं होता है। हमने यहाँ पर कहीं पे भी टाइम तो मैंने यहाँ पर नोट नहीं किया है, ठीक, इस रिएक्शन में मैंने यहाँ पर कहीं टाइम लिखा क्या? नहीं। तो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन टाइम पे भी कुछ भी डिपेंड नहीं करता, ठीक, मतलब कि हमारा इन दोनों ही केसेस में आपको सेम टाइप का ग्राफ मिलेगा, आपको एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है, ठीक है, इस तरीके से, जहां पर आपको दिखाता है कि कंसंट्रेशन या फिर हम टाइम की बात करें, ठीक है, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट या फिर आप टाइम की बात करो, तो रेट ऑफ रिएक्शन को जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स में इन दोनों से कोई लेना देना नहीं है। I hope इतना क्लियर, ठीक, बेसिक सी बात आपको इतनी समझ में आ गई होगी कि जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स आखिर होता क्या है। ओके, अब हम देखेंगे, धीरे धीरे आगे चलेंगे और समझेंगे क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं, ठीक। उससे पहले यहाँ पर जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स में ना एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका कह सकते हो इक्वेशन है जिसको हम कहते हैं Integrated Rate Law, ठीक है। तो जो रेट लॉ अभी हम पढ़ते आ रहे थे वही रेट लॉ हम क्या करेंगे, अब हम जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए उसको हम इवेल्युएट करने की कोशिश करेंगे, ठीक, डिराइव करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि integrated rate law zero order reaction के लिए किस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा और एग्जैक्टली वो इक्वेशन होती क्या है, ठीक है ना। चलिए बच्चों, अब हमारी ये रिएक्शन है और इसके लिए हमें अपना Integrated Rate Law लिखना है, ठीक है। Integrated Rate Law आखिर क्या होता है, चलो जी। अब ये रिएक्शन देखो, जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स के लिए आपको हम कह सकते हैं कि 99% चांसेस ये हैं कि आपको यही रिएक्शन मिले, ठीक है, कि ए हमारे पास कोई रिएक्टेंट है और वो आपको प्रोडक्ट दे रहा है, ठीक है, यही आपको रिएक्शन मिलने वाली है एग्जैक्टली। ओके, हम 99% चांसेस यही है, ठीक। 1% चांस है कि अगर वो थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ाना चाहें आपके एग्जाम में तो वो 1% वाले क्वेश्चंस भी दे सकते हैं, बट डिफिकल्ट ऐसा कुछ नहीं है, बट थोड़ा सा डिफरेंट कंसेप्ट है बस, ठीक है। तो अभी हमारा जो मैक्सिमम चांसेस है एग्जाम में आने के पहले उसको पढ़ते हैं, फिर जो आपका 1% वाला चांस है जो आ सकता है एग्जाम में उसको भी हम पढ़ेंगे। पहले हम इसकी बात करते हैं। Okay, so this is the reaction. हमें इसका Integrated Rate Law लिखना है, ठीक। तो पहले तो आप सिंपल इसका रेट लॉ लिखने की कोशिश करो। बताओ रेट लॉ हमारा क्या होता है, हमारा रेट लॉ क्या है, small r is equal to k, ठीक है, और ए और इसकी पावर हम क्या लिखेंगे, 0, यही लिखते हुआ, ठीक है। ये हमारे रेट लॉ एक्सप्रेशन हो गया, ठीक। क्या हम रेट किसी और तरीके से लिख सकते हैं? याद करिए हमारी फर्स्ट क्लास, ठीक, जहाँ पर हम स्टोशियोमेट्री का कोएफिशिएंट का इस्तेमाल करते थे, है ना। रिएक्टेंट था तो वहाँ पर माइनस लगाते थे, प्रोडक्ट था तो आपका हम वहाँ पर प्लस लगाते थे, ठीक। जहाँ पर आपके इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन या एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन मैंने लिखाना सिखाया था, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं और हम समझते हैं कि एक और तरीका है हमारे पास लिखने का, ठीक। ये रिएक्टेंट है तो हमने माइनस लिखा, ठीक, इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट मेरा 1 ही है तो हम 1 बाय 1 लिखेंगे, तो लिखने की कुछ खास ज़रूरत है नहीं, ठीक है। यहाँ लिख देंगे क्या, dA by dt, जहाँ पर dA dt आ जाता है वो आपका क्या है, इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। तो बेसिकली हमें दो इक्वेशन मिल गई, दोनों इक्वेशन किसकी है, रेट ऑफ रिएक्शन की। तो दोनों को इक्वेट कर लेते हैं, ठीक है। दोनों को इक्वेट किया तो हमें क्या मिला, ध्यान से देखना, इन दोनों को इक्वेट कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है k, ठीक है, ये a की पावर 0 है, is equal to minus dA by dt, ठीक। अब सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं कि जो हमारे सेम वेरिएबल है वो सेम साइड कर लेते हैं, है ना। तो जैसे ये a है तो a को इधर ले जाते हैं, ठीक, हमारा dt है इसको इधर ले आते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा dA, ठीक है, बाय a not, ठीक है। ये dt इधर आ जाएगा हमारा, तो माइनस के dt। ये हमें एक इक्वेशन मिल गई। सिंपली हमने क्या किया, जो हमारे सेम वेरिएबल्स हैं उनको हम सेम साइड लेके गए हैं, ठीक है। तो a not को मैंने इधर लिख दिया तो ये हमारा नीचे डिनोमिनेटर में आ जाएगा, ठीक है।
अब इसको और आगे आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। अब इस पर्टिकुलर इक्वेशन में क्या हमें किसी की वैल्यू पता है? भाई ए की कंसंट्रेशन की हमने पावर 0 लिखा है, किसी की पावर 0 1 ही तो होता है, ठीक। ये तो मैंने आपको साफ साफ बताया था। तो या तो आप यहीं पर लिख सकते थे कि भाई R is equal to K है सिंपल, ठीक। आप यहाँ पर इसको हटा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो मैंने सिंपल क्या किया, जो हमारे ए की पावर 0 लिखा था उसको मैंने 1 कर दिया, तो हमें जो इक्वेशन मिली है वो इक्वेशन मिल गई है ये, ठीक है। ये आपकी इक्वेशन यहाँ तक मिल गई, ठीक है। हमने यहाँ पर लिख लिया कि सिंस जो हमारा ये ए की पावर 0 है वो 1 के बराबर है, तो हमने ये इक्वेशन बना दी। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए Integrated Rate Law, मतलब मुझे इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो इसका हम इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक। इंटीग्रेशन करने के लिए भाई के हमारा कांस्टेंट है तो के तो बाहर चला गया, ठीक है। ये इंटीग्रेट होगा, ये इंटीग्रेट होगा, ठीक। अब इंटीग्रेशन हमारा क्या लिमिट्स आप लोगे, तो लिमिट्स हम समझते हैं। देखो क्वेश्चन को पहले समझो। हमने क्या किया, हमने लेट किया कि मान लीजिए हमारा जो ए है, जो हमारा रिएक्टेंट है, ठीक, वो स्टार्टिंग में जो मतलब इनिशियल कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की वो है ए नॉट, ठीक है। ए नॉट हमने क्या मान लिया है, initial concentration of reactant. Reactant का जो स्टार्टिंग में जो कंसंट्रेशन है वो ये है, ठीक है, ओके। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है भाई, टाइम के साथ रिएक्शन मतलब हमारी हो रही है और लास्ट में हमें प्रोडक्ट मिल रहा है। तो एक टाइम के बाद जब हमारी रिएक्शन कंप्लीट हो जा रही है, ठीक, ये था हमारा इनिशियल कंसंट्रेशन जो रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन है, ठीक। अब कुछ टाइम के बाद जब रिएक्शन आपका कंप्लीट हो जा रहा है तो हमें देखना है कि भाई रिएक्टेंट कितना आपका कंसंट्रेशन बचा है, ठीक, रिएक्टेंट का कितना कंसंट्रेशन बचा है, तो उसको हम डिनोट करते हैं ए, ठीक है। ए क्या कहा मैंने, ए है हमारा final concentration of reactant which is remaining, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक। ए हमारा क्या है, हमारा फाइनल कंसंट्रेशन है, ठीक है, लेकिन जो रिमेनिंग है, जो बचा हुआ अमाउंट है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो ये स्टार्टिंग का कंसंट्रेशन और ये हमारा जो फाइनली जो बचा, ठीक है, जो फाइनली रिमेनिंग है वो कंसंट्रेशन, ठीक है, ओके। अब अगर हम टाइम की बात करें, because आपको इंटीग्रेट करना है, तो हमने ए के लिए तो यहाँ पर लिमिट सेट कर दी कि ए के लिए लिमिट क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन मेरा ए नॉट है और ये ए नॉट से कहाँ तक हम जा रहे हैं, फाइनल कंसंट्रेशन ए तक जा रहे हैं। तो टाइम की बात करें तो हमारा इनिशियल टाइम, मतलब जब हमने रिएक्शन जस्ट स्टार्ट की है तो टाइम आपका 0 है, है ना, तो ये ए नॉट कम हो जाएगा, ए नॉट है व्हेन आपका टी इक्वल टू 0 है, ठीक है। ए नॉट कब है, जब आपका टाइम जो है वो 0 है, ठीक। अब हमारा फाइनल कंसंट्रेशन कब मिलता है, जब हमारा टाइम कुछ टाइम बढ़ जाए। अब एग्जैक्टली क्या टाइम है हमें तो नहीं पता अभी, बट उसको हम डिनोट कर लेते हैं कि व्हेन आपका जो टाइम है उसको हम टी से डिनोट कर रहे हैं, ठीक। व्हेन आपका जो टाइम है इक्वल टू टी है, ठीक। तो 0 से टी हमारी लिमिट है। टाइम क्या बढ़ रहा है हमारा, 0 से लेकर टी तक लिमिट जा रहा है, और हमारा जो कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट का वो ए नॉट से ए तक जा रहा है, ठीक। तो ये हम लिख देंगे 0 से टी, ठीक। अब ये सिंपल आपका इंटीग्रेशन है, क्या आप कर सकते हो इसको, बताओ। ये तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट हमारा एज it is रहा, ठीक। यहाँ पर आ जाएगा हमारा टी और ये हो जाएगा 0 से लेकर t, ठीक है। ये हमारा डी ए, एक ये हो जाएगा हमारा ए, ठीक, ये है हमारा ए नॉट से लेकर ए। अब इसको हम सॉल्व करना जानते हैं, माइनस के हमारा एज it is रहा, ठीक है, ये हो जाएगा t minus 0, ठीक, ये हो जाएगा a minus A not, हो जाएगा a minus A not, ठीक। ये सॉल्व करके मिला, इसको और फर्दर सॉल्व करते हैं। देखो माइनस के टी माइनस के टी, अब ये क्या है, 0 से मल्टीप्लाई करोगे तो वो तो 0 ही हो गया, ठीक है। तो हमारा यहाँ से एक ही टर्म मिला है जो कि है माइनस के टी, इधर गया, इधर मिला है मुझे ए माइनस ए not, ठीक। यहाँ पर क्या मुझे मिला है, यहाँ मिला है मुझे ए माइनस ए not, ठीक है। देखो बच्चों, ये ए नॉट और ये ए की पावर 0, इसमें डिफरेंस है, गलती मत कर देना। ये हमने जो लिखा है कि ए की पावर 0, ये हमारा क्या था, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन हमने लिखी थी जब हम रेट लॉ एक्सप्रेशन लिख रहे थे, है ना, तो हमने बताया कि भाई इसके कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता, तो इसकी पावर हमने 0 लिखा है, ठीक है। तो ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन था, ये 0 क्या था, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ठीक। ये जो हम ए नॉट लिख रहे हैं, वो ए नॉट क्या है, वो ए नॉट है हमारा इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट की जब शुरुआत हुई है रिएक्शन की तो उस टाइम आपका रिएक्टेंट का कितना कंसंट्रेशन था, फिर टाइम के साथ आपका कंसंट्रेशन जो है वो कितना मतलब कम होती जा रही है ना कंसंट्रेशन, ठीक, कंसंट्रेशन जो है वो कम होती जाएगी और फाइनली आपका जो अमाउंट बचेगा ए का, ठीक, रिएक्टेंट का, वो है हमारा ए, उसको हम डिनोट किया है ए से, ठीक है। तो यहाँ से हमें ये वाली इक्वेशन मिली है, इसको और अच्छे से लिख लेते हैं। तो यहाँ से हमें मिला है क्या, अगर हम ए के टर्म्स में लिखें तो A is equal to A naught minus K T, ये हमें मिल चुकी है हमारी एक Integrated Rate Law इक्वेशन, ठीक, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आने वाली है, ठीक है। तो Zero Order Reaction के लिए हमने यहाँ पर अपना एक Integrated Rate Law निकाल लिया। इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, A is equal to A naught minus K T। हर एक टर्म जानते हो आप, ए हमारा क्या है, ए है हमारा फाइनल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट जो बचा हुआ है, ठीक है। ए नॉट क्या है हमारा इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है, स्टार्टिंग में जो रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन है। के हमारा रेट कांस्टेंट है, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ के क्या हमारा, के is rate constant, ठीक है। और टी क्या है, टी है हमारा टाइम, ठीक है, कि मतलब किस टाइम पर आपका जो इनिशियल कंसंट्रेशन है वो ए नॉट से ए तक जा रहा है, ठीक। तो टाइम क्या है हमारा, ठीक है, टी क्या है, टी है any time taken to convert A naught to A, ठीक। ए not initial concentration है, ए हमारा फाइनल है, तो इनिशियल से फाइनल में कन्वर्ट होने के लिए, ठीक, जितना टाइम लग रहा है वो हम टी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। So this is our integrated rate law equation for zero order reaction, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इससे हमें बहुत सारे क्वेश्चंस करने को मिलेंगे, ठीक। पहले बताइए, इतना आपको ये बेसिक सी बात क्लियर है? कुछ नहीं किया हमने, सिंपल कैसे डिराइव किया भाई, हमने अपना एक रिएक्शन लिखा है, ठीक। मैक्सिमम चांसेस आपको यही रिएक्शन मिलेगा कि भाई ए से आपको प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है, एक रिएक्टेंट है उससे हमें प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है। अगर हम इसका रेट लॉ लिखने की कोशिश करें तो आप दो तरीके से इसका रेट लॉ लिख सकते हो, ठीक है।
K is equal to sorry R is equal to K, A की पावर 0, A की पावर 0 1 होता है, ठीक है। तो एक इक्वेशन यहाँ से मिली, एक हमारा एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन या फिर इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन लिख सकते हैं। दोनों के इक्वेट करा है, इंटीग्रेट किया है और इंटीग्रेट करके हमने एक लिमिट सेट करी है A0 से लेकर A तक, टाइम 0 से लेकर टी तक, ठीक। ये लिमिट सेट करके इंटीग्रेट करके फाइनल आपको अपना Integrated Rate Law मिल गया। I hope इतना क्लियर, देख लीजिए, कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। अब बच्चों इस इक्वेशन के बेस पे अगर आपसे ग्राफ पूछा जाए, ठीक है, देखो ग्राफ मैंने यहाँ पर कैसा लिखा है, ठीक, हमने वाई एक्सिस पे लिखा है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट मतलब कि ए, ठीक, ए की कंसंट्रेशन यहाँ पर हमने लिया है वाई एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे मैंने लिख लिया है टाइम, ठीक है। अब आप बताइए मुझे इसका ग्राफ कैसा बनना चाहिए। मैंने बोला था ना ग्राफ बनाने के लिए इक्वेशंस पता होने चाहिए, ठीक है, रटो मत, ठीक। तो हमें ये इक्वेशन पता है। Zero Order Reaction के लिए अभी हमने क्या दो इक्वेशंस पढ़ी हैं, एक तो हमने इक्वेशन पढ़ी ये वाली कि R is equal to K होता है, है ना, और दूसरा हमने पढ़ा है अभी A is equal to A naught minus K T, ठीक है। तो क्या हम इसको रिलेट कर सकते हैं एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन के साथ? बताओ एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन क्या होती है, y is equal to m x plus c, ठीक है। तो ये हमारा a क्या है, y है, ठीक है। यहाँ पर ये माइनस के क्या है, this is minus k, ठीक है। ये हमारा m है, ठीक, t क्या है हमारा, t है हमारा mx और ये क्या है हमारा c। तो ये हमारी एक इक्वेशन बन चुकी है y is equal to m x plus c, this is a straight line equation, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग क्या आप ये ग्राफ बना सकते हो, प्लॉट कर सकते हो। एक्स एक्सिस पे आपने टाइम लिया है, मतलब टाइम हम आप बढ़ा रहे हैं, ठीक है। टाइम क्या है हमारा, ये रहा टाइम, ठीक, एक्स एक्सिस पे ये रहा टाइम, ओके। कंसंट्रेशन ए के साथ हम इसको प्लॉट कर रहे हैं, मतलब ए के साथ आप प्लॉट कर रहे हो, तो हमने y और x ये रहा, ठीक है। y हमारा a की कंसंट्रेशन है, x मेरा t है, ठीक। तो स्लोप क्या है मेरा, स्लोप है माइनस के, ठीक, माइनस है, नेगेटिव स्लोप है। नेगेटिव स्लोप से समझ में आ जाएगा कि आपका जो ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा बनने वाला है, ऐसा बनने वाला है, ठीक, नेगेटिव स्लोप है। अगर पॉजिटिव स्लोप होता, देखो ये स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है, ठीक, तो स्ट्रेट लाइन बनेगी, इतना फॉर श्योर है, ठीक है। अब पॉजिटिव बनेगी, ऐसी बनेगी या नेगेटिव बनेगी, ये डिसाइड करेगा आपका स्लोप। माइनस में दे रखा है तो नेगेटिव स्लोप है, पॉजिटिव होता तो आपका पॉजिटिव स्लोप बनता, ठीक है। तो हमें समझ में आ गया कि हमारा जो स्लोप है वो एक नेगेटिव स्लोप बन रहा है इस तरीके से, ओके जी, ओके। Y है, x है हमारा, यहाँ पर स्लोप क्या है, m हमारा क्या है, माइनस के, ठीक। तो हमारा यहाँ पर जो m है, मतलब हम कह सकते हैं जो हमारा स्लोप है, ठीक, स्लोप किसके बराबर होता है, टेन थीटा के बराबर, ठीक है, टेन थीटा के बराबर। तो टेन थीटा किसके बराबर है, टेन थीटा हमारा माइनस के के बराबर, ठीक है, this is equal to minus k, हमारा स्लोप माइनस के, ओके।
C मेरा इंटरसेप्ट है जो कि ए नॉट है, तो C intercept है मतलब कि ये जो है हमारा पोर्शन, ये हमारा ए नॉट होगा, ये हमारा क्या है, ए हमारा ए नॉट है, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हो, ठीक। तो I think आपको क्लियर है। Y हमारा y axis पे, x axis पे टाइम है, स्लोप मेरा tan theta मतलब माइनस के है, ठीक है, और इंटरसेप्ट क्या है, ए नॉट. तो स्ट्रेट लाइन इक्वेशन से हमने ये ग्राफ बना लिया, ठीक है। I hope आपको अब बात समझ में आ गई होगी। चलिए बच्चों, अब Zero Order Reaction हमने सीख लिया, Integrated Rate Law भी सीख लिया। अब हम देखते हैं कि भाई Half Life ऑफ रिएक्शन या फिर लाइफ टाइम ऑफ रिएक्शन क्या होता है, ठीक है। तो पहले तो नाम से समझते हैं Half Life ऑफ रिएक्शन, ठीक है। इसको हम डिनोट करते हैं टी हाफ से, ठीक है, T 1/2 लिखते हैं हम, या फिर T 0.5 भी लिख सकते हैं। तो इसके नाम से हमें समझ में आ रहा है कि Half Life ऑफ रिएक्शन मतलब कि जो हमने रिएक्शन करी है ना, तो रिएक्शन कंप्लीट करने में आपको टाइम लगता है मान लीजिए टी, ठीक है। और Half Life का मतलब क्या हुआ कि जब आपका रिएक्शन 100% नहीं 50% आधा कंप्लीट हुआ है, ठीक है, तो वो टाइम आपका टी हाफ कहलाएगा। मतलब Half Life आपका क्या है, टाइम है जहाँ पे रिएक्शन आपके 50% जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, 50% कंप्लीट हो चुकी है, ठीक। तो इससे हम आखिर इक्वेशन कैसे निकालेंगे? देखो अभी तक हमने दो ही इक्वेशंस पता है, है ना। एक हमें पता था अभी हमारा Zero Order Reaction का R is equal to K होता है, और एक अभी हमने जस्ट पता किया कि A is equal to A naught minus K T, ठीक है, ये हमने इक्वेशन पता करी है, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे क्या क्या चेंजेस आएंगे बताओ। हम कह रहे हैं कि हमारा Half Life है, ठीक है, टी हाफ है, तो यहाँ पर टी को रिप्लेस कर देंगे टी हाफ से, ठीक है। मतलब जो हमारा टाइम है, जो 100% कंप्लीशन होने में जो टाइम लगने वाला है, ठीक, उसको हम कह रहे हैं कि हमें 50% कंप्लीशन पे ही टाइम पता करना है, तो वो हमारा T equal to T half हो जाएगा। तो बताओ ए की कंसंट्रेशन क्या हुई? ए की कंसंट्रेशन हमारा क्या है, ए का कंसंट्रेशन हमारा इनिशियल कंसंट्रेशन था ए नॉट, ठीक, और लास्ट में जो रिमेनिंग था वो था हमारा ए। अब हमें क्या चाहिए कि भाई 50% टाइम पर, ठीक, जहाँ पर 50% रिएक्शन कंप्लीट हुई है उस टाइम पर आपका कंसंट्रेशन क्या होगा ए का, ठीक। तो इनिशियल अगर मेरा ए नॉट था तो हमारा 50% पे क्या होगा, ए not by 2, ठीक है। तो हमारा ए किसके बराबर है, ए not by 2 के बराबर है। इनको रिप्लेस करते हैं, ए हमारा एज it is है, ए not sorry ए हमारा क्या है, ए not by 2 है, ठीक, A naught as it is लिखा, माइनस के टी मेरा टी हाफ है, ठीक। अब यहाँ से मुझे इक्वेशन निकालनी है, टी हाफ की वैल्यू पता करनी है, टी हाफ आपके क्या आएगा आखिर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं फटाफट। तो ये मेरा है माइनस के टी हाफ है ना, so this is equal to A naught by 2, और ए नॉट इधर गया तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो एलसीएम लेते हो तो ये आ जाएगा आपका यहाँ पर 2, ठीक है, ये आ जाएगा 2 ए नॉट, ठीक है। इसको सॉल्व करिए, A naught minus 2 A naught क्या बचा, ए नॉट बचा और माइनस का बचा बाई 2, ठीक। यहाँ पर है मेरा माइनस के टी हाफ, ठीक, माइनस माइनस कट गया, टी हाफ के को अगर हम इधर लेके जाएं तो के इधर आ जाएगा। ये मेरी इक्वेशन बन चुकी है, क्या बनी है, T half is equal to A naught by 2 K। मतलब हमें एक रिलेशन मिल चुका है टी हाफ का कि टी हाफ किसके बराबर होता है, A naught by 2 K। T half मेरा क्या है, Half Life ऑफ रिएक्शन, ठीक है। ए नॉट क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन, के मेरा रेट कांस्टेंट है, ठीक। तो ये एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, आपको इक्वेशन याद होनी चाहिए, ठीक, याद कर रखिएगा Zero Order Reaction के लिए। अब लाइफ टाइम की बात करते हैं, ठीक है। तो टाइम इन which यहाँ पर 100% कंप्लीट हो रहा है रिएक्शन, है ना, लाइफ टाइम मतलब पूरा आपको कंप्लीट टाइम कितना लगा है रिएक्शन को कंप्लीट होने में। तो हम इसको डिनोट करेंगे T is equal to T L F, ठीक है। टी एल एफ मतलब life time of the reaction. Okay, तो हमारा बताओ ए की कंसंट्रेशन क्या होगा, हम कह रहे हैं इनिशियल मेरा ए नॉट था, ठीक है, और पूरी रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है 100%, ठीक। इसका मतलब जो हमारा कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट का वो पूरा खत्म हो चुका है, 100% कंप्लीट हो चुका है, तो ए हमारा 0 है, ठीक। तो हमने इक्वेशन याद क्या की थी, A is equal to A naught minus K T, ठीक है। अब ये हम यहाँ पर पुट करना है, टी मेरा क्या है, टी लाइफ टाइम है, ठीक, सब कुछ एज it is लिख दूंगी मैं, ठीक है। ए मेरा 0 है तो ए की जगह 0 लिख देंगे, और हमें यहाँ से इक्वेशन क्या मिली कि A naught is equal to K T L F, ठीक। तो यहाँ पर हमारा जो टी लाइफ टाइम है वो है ए not by के, ठीक। डिफरेंस आ गया आपको समझ में, देख लो ध्यान से देख लो, जो हमारा Half Life है वो है हमारा ए not by 2 के, ठीक, और जो कंप्लीट लाइफ टाइम है वो है ए not by के, ठीक है। तो Half Life में हमने यहाँ पर 2 लिखना है, याद रखना यहाँ पर आपका 2K आएगा, ठीक, ए not by 2 के और ये ए not by के आएगा, ठीक। तो आज की क्लास में देखो हमने क्या क्या पढ़ा, हमने बेसिकली सीखा Zero Order Reaction क्या होता है, ठीक है, Zero Order Reaction को हम किस तरीके से हम कुछ ग्राफ्स को प्लॉट करते हैं, ठीक। उसके बाद Integrated Rate Law क्या है, ठीक, जो है हमारा A is equal to A naught minus K T, याद रखिएगा। इसके बेसिस पे हमने हमारा Half Life और हमारा life time of the reaction देखा, T half A naught by 2 K और हमारा T life time A naught by K आता है। तो ये कुछ रिलेशंस हैं, डायरेक्टली आप याद रखिएगा ताकि आप एग्जाम में क्वेश्चंस में डायरेक्टली इक्वेशंस को अप्लाई करिए और आप अपना सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चन। अब मेनली जो रिलेशंस है ना आपके, जो Zero Order Reaction में आपको ध्यान रखने थे वो तो मैंने आपको बता दिए। अब इन्हीं रिलेशंस के बेस पे आपसे क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है, तो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्वेश्चन समझना पड़ेगा, ठीक है। तो अगली क्लास में हम अपना कंप्लीट क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, जो हमने Zero Order Reaction की कहानी आज समझी है उसको ही हम अप्लाई करेंगे इन the questions, ठीक। और मैं आपको लॉन्ग मेथड भी बताऊंगी और फिर शॉर्टकट ट्रिक भी बताऊंगी कि डायरेक्टली कैसे आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं हमारी अगली क्लास में। Zero Order Reaction अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, वन मोर लेक्चर आपका Zero Order Reaction का होगा, तब आपका ये आपका टॉपिक कंप्लीट होगा, ठीक है। Zero Order Reaction और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, ठीक है, आप किसी भी लेवल के एग्जाम की, मतलब आप कोई बेसिक लेवल है आपका एग्जाम का या हायर लेवल है, ठीक, कैसा भी एग्जाम है, अगर आप काइनेटिक्स पढ़ रहे हैं तो Chemical Kinetics में मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका zero order and first order है, ठीक है। उसके बाद बाकी के भी हैं, मैं आपको धीरे धीरे चल के बताते जाऊंगी, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं अगली क्लास में, Zero Order Reaction कंप्लीट करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, सीखेंगे आपका शॉर्ट ट्रिक किस तरीके से आपको अप्लाई करनी है, ठीक, ताकि आप अपना टाइम सेव कर सकें और एग्जाम में क्वेश्चन ईजिली कर पाएँ। ओके, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक करिए ऑल्सो वीडियो को, ठीक है। और जितने ज़्यादा लोगों को आप शेयर कर सकते हैं please do share. Thank you so much, bye bye.